अगर आपने मॉर्टल कॉम्बैट की कोई गेम खेली हुई है या फिर गेम खेली भी नहीं हुई है तो यूट्यूब के ऊपर इसकी कोई वीडियो देखी हुई है गेम की, तब जाके आप इसके एक्शन जो इस एनिमे मूवी के जो एक्शन है उससे अच्छे से रिलेट कर पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा Mortal Kombat Legend Scorpion's Revenge anime movie के बारे में। मेरा ये मूवी देखने का दिल सिर्फ सिर्फ एक ही चीज के ऊपर गया, क्योंकि मैंने इसकी गेम खेली हुई थी प्ले स्टेशन 2 के ऊपर, तब मेरा बहुत ज्यादा मन किया कि यार एटलीस्ट इस एनिमे मूवी को देखा जाए। अगर भारत के यूट्यूबर की मैं बात करूं जो गेमिंग की कम्युनिटी का खिताब लेके बैठे, उनको ना तो कभी वो फ्री मतलब उन्होंने ऐसी कोई गेम तो खेली है नहीं, वो ज्यादातर फ्री फायर, ज्यादातर क्या सारे के सारे फ्री फायर या कोरियन वर्जन का पबजी डाउनलोड करके वही लोगों को खेल कर दिखाते रहते हैं। वो लोग गेमिंग कम्युनिटी का खिताब लेके बैठे हुए हैं। खैर छोड़ो यार, इसकी कहानी के ऊपर आते हैं। जैसे इसका नाम है स्कॉर्पियन रिवेंज, इसी के अंदर एक Hanzo Hasashi नाम का एक व्यक्ति होता है, उसके पूरे परिवार को, उसके एक जो कम्युनिटी होती है, इसकी पूरे कम्युनिटी के लोगों को, इसकी एक राइवल कम्युनिटी होती है जिसका लीडर होता है Sub-Zero, उसके द्वारा सारों को मार दिया जाता है और लास्ट में इस हांजो को भी मार देते हैं। लास्ट के मतलब शुरुआत के ही इसके जैसे ये शुरू होगा उसमें ही। अब जब हांजो को जब मार दिया जाता है तो एक तरीके से ये दूसरी दुनिया में जिंदा हो जाता है। अब देखो यार, थोड़ा ये कॉन्सेप्ट जो था ना कि दूसरी दुनिया में जिंदा होना, ये थोड़ा सा अजीब सा है यार, इसको समझना पेचीदा है। समझना पेचीदा है इसलिए क्योंकि इसने समझाने की कोशिश नहीं की है। अगर देखो हांजो अगर दूसरी दुनिया में जाके जिंदा हो सकता है तो बाकी के लोग भी जिंदा हो सकते थे, लेकिन वो चीजें इसके अंदर नहीं दिखाई हैं। और जब हांजो दूसरी दुनिया के अंदर जाता है तो वहां पर एक क्वांची नाम का एक व्यक्ति, इसको व्यक्ति कहूं या फिर मैं उसे क्या कहूं, जो भी था वो वहां का लीडर था उस दूरी दुनिया मतलब जहां पर मरे हुए लोग पहुंचे। तो वो ये कहता है कि तू एक टूर्नामेंट में हिस्सा ले ले, तेरी फैमिली को मैं वापस कर दूंगा, और साथ ही साथ वहां पे टूर्नामेंट में Sub-Zero भी आ रहा है तो उसको मार दियो और मतलब अपना बदला पूरा कर लियो। तो इसलिए वहां से इसका नाम स्कॉर्पियन पड़ता है। इस हांजो का नाम कहते हैं कि अब से मुझे स्कॉर्पियन बुलाया जाएगा, और ये एक टूर्नामेंट में हिस्सा लेता है। अब देखो इस टूर्नामेंट के अंदर Raiden हो गया, ल्यू कैंग हो गया, Sonya Blade होगी और Johnny Cage हो गया, ये सब इसमें दिखाए जाते हैं। अगर आपने गेम खेली होगी तो अब आप इनके नाम अच्छे से जाते हैं। और भी जो हैं काफी सारे कैरेक्टर जो होते हैं जो गेम में आते हैं वो भी इसके अंदर दिखाए गए हैं। लेकिन इनकी जो कहानी है, जैसे Sonya Blade की जो कहानी वो बस बिल्कुल ही कुछ एक, एक मिनट की, शायद ही मुश्किल से एक मिनट की दिखाई है। साथ ही साथ उधर Johnny Cage की भी एक मिनट की उसकी उन्होंने इसके पीछे की कोई लाइफ दिखाई है, दिखाई ही नहीं है। बट मोस्ट इरिटेटिंग कैरेक्टर जो रहा मुझे इसके अंदर लगा वो है Johnny Cage. बहुत ज्यादा यार सर में दर्द कर दिया था इस कैरेक्टर ने। अब ये जो टूर्नामेंट है वो इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि अगर इसको कुछ बुरे लोग जीत गए तो पूरी दुनिया खराब तबाह हो जाएगी, अगर इसको अच्छे लोग जीत जाए, जीत जाएंगे तो दुनिया बच जाएगी। ऑब्वियसली ये कॉन्सेप्ट तो डालना ही था थोड़ा सा इंटेंसिफाई करने के लिए सिचुएशन को। ये एनिमे मूवी सबसे ज्यादा एक ही चीज की वजह से पसंद आई, वो थी इसके अंदर जो फाइटिंग सीन दिखाए गए, इतनी ज्यादा भयंकर तरीके से, किसी की हड्डियां टूट रही हैं, किसी की मांसपेशियां कट रही हैं, किसी के शरीर को तोड़ा जा रहा है, काटा जा रहा है, फाड़ा जा रहा है, इतनी भयंकर तरीके से जैसे हड्डियां टूट रही हैं तो उसको बकायदा दिखाया जा रहा है कि कैसे हड्डी टूट रही है एक्सरे के द्वारा। मतलब एकदम से स्क्रीन पे एक्सरे की एक मशीन आ जाती है जिससे पता चलता है कि हड्डी के अंदर यहाँ पे एक चीज गई है, ऐसे इसकी हड्डी टूटी है। जो ऐसा गेम में इन्होंने बिल्कुल भी मतलब उन्नीस बीस का फर्क नहीं डाला, एकदम एक ए वन क्वालिटी की फाइटिंग सीन दिखाई है। मतलब जैसे गेम में फैटेलिटी दिखाई जाती है वैसे ही इसके अंदर भी दिखाया गया कि कैसे उसको खत्म कर रहा है। स्कॉर्पियन का खासकर मुझे बहुत ज्यादा पसंद है क्योंकि स्कॉर्पियन का दिखाना था तो उसके ही के एक्शन ज्यादा है इसके अंदर। अब अगर इस मूवी के मैं नेगेटिव चीजों की बात करूं तो नेगेटिव चीज यही कि इसकी जो कहानी है वो ठीक ठाक है, इतनी दमदार नहीं है, अट्रैक्टिव इतनी ज्यादा नहीं है, लेकिन फाइटिंग सीन की वजह से हम इस एनिमे मूवी को देख सकते हैं। और साथ ही साथ इसमें लैक ऑफ इंफॉर्मेशन है। इसका मतलब ये हुआ कि जो एनिमे कैरेक्टर है उसके बारे में ज्यादा इंफॉर्मेशन हमें नहीं दी गई है, जिससे हम उससे कनेक्ट नहीं हो पाते। जैसे ये वो फाइट चल रही है, इसके अंदर इमोशंस की कमी लगती है, इसमें फीलिंग्स की कमी लगती है, हम उससे जुड़े हुए नहीं है, तो सिर्फ एक सिर्फ फाइटिंग आ रही है, बस हम उसको देखे जा रहे हैं। और अब बात करूं इसके एनिमेशन की, तो एनिमेशन काफी अच्छा है। ये आप लोगों को Amazon Prime Video के ऊपर देखने को मिल जाएगी, ये इंग्लिश में ही मिलेगी, हिंदी में नहीं मिलने वाली आपको। अगर इस Anime Movie को मैं बाकी की मूवी से कंपेयर करूं, भले वो रियल एक्शन वाली मूवी हो, तो ये वाली जो मूवी है, ये जो Anime Movie वो काफी ज्यादा बेटर है इन बाकी पुरानी मूवी से। अब देखो यार, मॉर्टल कॉम्बैट जो है वो उन्होंने इस गेम, इस जो गेम है इसने गेम के क्षेत्र में तो यार बहुत ज्यादा नाम कमा रखा, बहुत अच्छी एक गेम है, फाइटिंग सीन है वर्सेस मतलब दो लोगों का गेम है, काफी अच्छा है। जो मैंने प्ले स्टेशन 2 पे खेला था तो एक इसकी स्टोरी हुआ करती थी, वहां पर मैंने इसकी स्टोरी के थ्रू खेला है, तो ये वाली चीज तो काफी ज्यादा पसंद आई हुई है मुझे। लेकिन अब जब आप बात करो, इसकी कोई Anime Movie नहीं है, इसकी कोई एनिमे सीरीज नहीं है, ना ही इसमें कोई रियल एक्शन इसकी कोई मूवी है, जिसकी वजह से मुझे लगता है कि यार इनको इस चीज के ऊपर भी वर्क करना चाहिए। लोगों के अंदर और ज्यादा क्रेज बनेगा जब इसकी कोई Anime Movie बहुत अच्छी एक उम्दा लेवल की अगर एनिमे आई, Anime Movie आएगी तो काफी ज्यादा लोगों का अट्रैक्शन जाएगा इस गेम के प्रति या इस मॉर्टल कॉम्बैट की एनिमे की मूवी के प्रति। तो मुझे लगता है इनको इस चीज के ऊपर काम करना चाहिए। मेरी तरफ से इस Anime Movie को देना चाहूंगा 6.5 आउट ऑफ 10 सर। अगर किसी ने मूवी देख रखी तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी तो यार वन टाइम वॉच है, आप अगर गेम खेलते हैं तो बेशक आप इसको, ये मूवी आपको देखनी चाहिए, बहुत सारे कैरेक्टर आपको रिलेट होते हुए मिल जाएंगे। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।
Me joke, he can go no get. Chance when he don't it.